इंडिया एक ऐसी कंट्री है जहाँ पर हर चीज बढ़ती जाती है, खास करके ट्रैफिक। आपने देखा होगा कि सड़कों पे बहुत ज्यादा गाड़ियाँ आजकल आपको देखने के लिए मिलती है और ऑटोमोबाइल्स की जो लंबी चौड़ी वेटिंग लिस्ट की रिपोर्ट्स पब्लिश होती रहती है वो इस चीज का एविडेंस भी है। लेकिन उसी के साथ ट्रैफिक पे कंट्रीब्यूट होता है एक और सेक्टर जो है ट्रांसपोर्टेशन का। यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन हमारे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर्स पर होता है, जिसके वजह से हमें सारी चीजें उपलब्ध हो पाती है। और इसी इंफ्रास्ट्रक्चर वाले सेगमेंट में दोस्तों जो सबसे बड़ा फायदा मिलता है वो मिलता है टोल कलेक्शंस वालों को। सारी इंफॉर्मेशन आपके साथ मैं एक्सचेंज करूँगा, जिससे आपको एज ए इन्वेस्टर एक वैल्यूएबल इनपुट जरूर प्राप्त होगा। तो आप बने रहिए मेरे साथ, शुरू करते हैं, आइए मिलकर सीखते हैं। दोस्तों जिस कंपनी की आज हम चर्चा करेंगे उसका नाम है IRB इंफ्रास्ट्रक्चर। अब अगर आप YouTube पे IRB infra और मेरे चैनल का नाम Sunday Nivesh डालोगे तो आपको ये वीडियो दिख जाएगी। ये वीडियो दोस्तों मैंने दो वर्ष पहले बनाई थी। तो यहाँ पर पहले मैंने इस वीडियो में पूरा ओवरव्यू दिया था, उसके बाद मैंने स्टॉक प्राइस का भी जिक्र किया था। तो 119 रुपीज के आसपास इस कंपनी के स्टॉक प्राइसेस उस समय चल रहे थे और आज के डेट में जिस समय मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ 280 रुपीज से ज्यादा का प्राइस है इस कंपनी के स्टॉक का। पिछले अगर एक वर्ष के रिटर्न्स की बात करें तो यहाँ पर 27% के आसपास के रिटर्न्स इस कंपनी के स्टॉक ने बनाकर दिए। लेकिन जब मैंने कवर किया था तब एक सौ उन्नीस रुपए के आसपास का स्टॉक प्राइस था। अब इस कंपनी ने ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर की है, उसे हम एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कंपनी का नाम IRB infrastructure developers limited, date आप देख पा रहे हो 5 दिसंबर 2022 की डेट है। आपके पास वीडियो एक आध दिन लेट आ सकता है, क्षमा कीजिएगा उसके लिए, एडिटिंग वगैरह में टाइम भी लग जाता है ना। यहाँ पर कंपनी का जो बीएसई स्क्रिप्ट कोड है वो मेंशन्ड है 532947, कंपनी की सिंबल IRB। ये जो सब्जेक्ट है दोस्तों टोल रेवेन्यू फॉर नवंबर 2022, तो इस सब्जेक्ट लाइन से कंपनी ने ये इंफॉर्मेशन शेयर की है, जहाँ पर कंपनी ने अपने टोल के जो प्रोजेक्ट है उनकी रेवेन्यू की डिटेल्स दी है नवंबर 2022, अक्टूबर 2022 और उसी के साथ नवंबर 2021, यानी कि लास्ट ईयर किस प्रकार की टोल की कलेक्शन थी। जहाँ पर इनकी जो सब्सिडरीज है और जेवीज है यानी कि जॉइंट वेंचर्स एंटिटीज है उनकी भी सारी इंफॉर्मेशन इसी डॉक्यूमेंट में हमें देखने के लिए मिलेगी। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये जो है ये है नवंबर 30 2022, ये है अक्टूबर 2022 और ये है नवंबर 2021। ये सारे जो नंबर्स है दोस्तों वो मिलियंस में है, ठीक है। तो यहाँ पर करोड़्स में हम कन्वर्ट करेंगे जो बड़ा आसान है। जैसे कि एमपी एक्सप्रेस हाईवे की जो Toll Collection नवंबर 2022 की रिपोर्टेड है वो है 121 करोड़ की।
पिछले मंथ में यानी कि अक्टूबर में ये थी 115 करोड़ की, लेकिन अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करेंगे तो वो थी 111 करोड़ की। उसी तरह Ahmedabad Vadodara super express tollway जो है काफी बढ़िया रोड है और बहुत जल्द मैं भी इस रोड से ट्रेवल करूंगा तो उसकी भी जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा। तो यहाँ पर 58 करोड़ की टोटल कलेक्शन रिपोर्ट की गई है। पिछले मंथ ये 53 करोड़ की थी और पिछले वर्ष ये 47 करोड़ के आसपास की थी। सीजी टोलवे लिमिटेड 28 करोड़, ये भी अगर हम ईयर ऑन ईयर देखें तो यहाँ पर भी 82 करोड़ का मोटा मोटा एक इजाफा दिख रहा है। उदयपुर टोलवे लिमिटेड ये 20 करोड़ और यहाँ पर जो पिछले साल अगर हम देखें तो 17.5 करोड़ के आसपास की थी। पलस्थित Dankuni tollway private limited 17 crore, यहाँ पर ये नहीं था तभी टोलवे, तो तभी ये नहीं था। और ये सब जॉइंट वेंचर्स है, देखिए यहाँ से सीजी से जो है ना ये सब जॉइंट वेंचर्स है, ठीक है। तो एई टोलवे लिमिटेड यहाँ पर 19.5 करोड़, ये पहले थी 17 करोड़। यदेशी औरंगाबाद टोलवे ये 23 करोड़, पहले थी 12 करोड़, ऑलमोस्ट डबल हो गई दोस्तों। IRB Hapur Moradabad tollway limited 22 crore, ये थी 13 करोड़, तो ये भी ऑलमोस्ट डबल हो गई। डबल हालांकि 26 होता है, लेकिन हम देख सकते हैं कि काफी अच्छा इजाफा आया है। खैतल टोलवे लिमिटेड, यहाँ पर देखिए ये एक मार्क दिया हुआ है, ओके, ये मार्क क्या है कि toll collection was suspended on account of farmer agitation in November 2021। ये न्यूज हम सबने पढ़ी थी, देखी थी, तो उस न्यूज की वजह से यहाँ पर आप देख पा रहे हो टोल कलेक्शन ऑलमोस्ट जीरो थे और अब ये करीबन 13 करोड़ के आसपास की है, 12.8 करोड़ प्रिसाइसली। किशनगढ़ गुलाबपुरा टोलवे लिमिटेड 19.4 करोड़, यहाँ पर 8 करोड़ के आसपास की थी। आईआरबी वेस्ट कोस्ट टोलवे ये 10 करोड़ के आसपास की है, 7 करोड़ की थी पिछले साल। सोलापुर की बात करें तो यह 12 करोड़ की है, पिछले साल ये 71 करोड़ की थी। और ओवरऑल फिगर्स की बात करें तो आप ये देख पा रहे हो 365 करोड़ के नंबर है जो 263 करोड़ के आसपास के थे पिछले साल। और यही चीज इस कंपनी ने यहाँ पर मेंशन भी की हुई है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर कंपनी ने मेंशन किया है 365.95 करोड़ और यहाँ पर अगेंस्ट 262.81 करोड़। तो ओवरऑल ये जो इजाफा है दोस्तों वो 39% का है। शेयर का रिटर्न आया है 27% एक साल में और टोल कलेक्शन में 39% का इजाफा हुआ है। थोड़ा समझने वाली बात है जो मैं कह रहा हूं। दोनों के ब्रेकअप्स मैंने आपको बता दिए, होली ओन्ड सब्सिडरीज और जेवीज यानी कि जॉइंट वेंचर्स, ठीक है, उसी का टोटल है। अब यहाँ पर अगर आईआरबी एज अ कंपनी की बात करें तो वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मेंशन्ड है। आईआरबी के पास 60,000 करोड़ के आसपास का असेट बेस है। 10 स्टेट्स में इनकी जो कंपनीज है वो ऑपरेट करती है एज अ पेरेंट कंपनी। और यहाँ पर कंपनी का जो रिकॉर्ड रहा है बिजनेस पोर्टफोलियोज के अंदर वो कंस्ट्रक्शन, टोल, और 15,500 लेन किलोमीटर्स को ऑपरेट करने का रहा है। यहाँ पर पैन इंडिया बेसिस पर ये कंपनी जो है वो ऑपरेट करती है और इस कंपनी के पास 500 किलोमीटर से भी ज़्यादा रोड को कंस्ट्रक्ट करने की एबिलिटी है एक वर्ष के अंदर। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी कैपेसिटी होती है और जिस हिसाब से हम इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर आए दिन घोषणाएं सुन रहे हैं, उस केस में ऐसी कंपनियों को कहीं ना कहीं मोटा फायदा होने की उम्मीद मुझे पर्सनली मेरे लिमिटेड नॉलेज के हिसाब से लग रही है। अब यहाँ पर अगर कंपनी के स्टॉक की बात करें जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो, जैसे मैंने कहा 283 के आसपास की क्लोजिंग दी है। अब यही जो प्राइस थी ना दोस्तों, ये प्राइस पहले भी आई थी एक बार, यहाँ पर आप देख पा रहे हो 2018 में, उसके बाद ये ज्यादा ऊपर गया नहीं है। उसके पहले अगर हम जाएं यानी कि और पीछे जाएं, तब भी देखिए यहाँ से ये ऊपर नहीं गया, यहाँ पर ये कंसोलिडेट हुआ है। लेकिन अब ये जो प्राइस है बहुत क्रूशल लेवल पे है। अगर 2018 में भी यही प्राइस थी, 2015 में भी ये प्राइस थी और 2022 में भी यही प्राइस है, तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं जो Toll Collection में इंप्रूवमेंट आई है और जिस हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस भी बहुत ज़्यादा है और शेयर बाजार भी तेज लगी पड़ी है, तो ऐसे सिनेरियो में शायद इस कंपनी का स्टॉक यहाँ से एक ब्रेकआउट भी दे सकता है। नजर आपको बनाए रखनी है, बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, स्टॉक टिप नहीं है। मेरी यहाँ पर एक नजर गई, मैंने आपके साथ वीडियो के माध्यम से इंफॉर्मेशन को शेयर किया। अब आपका भी तो काम है ना, आप भी तो होमवर्क कीजिए ना, कुछ अपनी एनालिसिस लगाइए, अपने नॉलेज को यूज कीजिए और उसके अकॉर्डिंग अपने सूझबूझ के अनुसार अपने रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर के सलाह के माध्यम से ही किसी निवेश का फैसला कीजिए। मेरा काम है कि एक नोटिफिकेशन आया है, उसे मैंने आपके सामने लाया, स्टॉक के क्या पैटर्न दिख रहे हैं उसकी चर्चा मैंने आपके साथ करी, मेरा क्या ओपिनियन है इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर बीच-बीच में मैंने आपके साथ वो भी एक्सचेंज करा। बाकी तो ये शेयर मार्केट है दोस्तों, यहाँ पर रिस्क हमेशा होती है आपके कैपिटल पर, तो इसीलिए आपको सूझबूझ से ही निवेश करना चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो बेहद पसंद आया होगा। अगर आप सहमति रखते हो तो वीडियो को लाइक करें। पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस देखना अगर आपको पसंद है तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। ये जो नोटिफिकेशन की कॉपी है मैंने मेरे Telegram Group में आपके सहायता के लिए शेयर की है। हमारे Telegram चैनल का नाम है Sunday Nivesh, उसे ज्वाइन करना बिल्कुल भी फ्री है, किसी भी प्रकार की चार्जेस हम नहीं लेते हैं। फर्जी ग्रुपों से बचिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, उसी लिंक के माध्यम से आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पर भी आपको काफी काम की इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम प्राप्त भी होती रहती है। तो आप जरूर से ज्वाइन करें ताकि आपसे कोई भी काम की जानकारी मिस ना हो। तो इसी के साथ करते हैं कंक्लूड आज के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को यहीं पर। जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में, लेकिन तब तक अपने हेल्थ का और वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा।